Next question. Question says the elevator shown in the figure is descending with an acceleration of 2 meter per second square. Mass of the block A is 0.5 kg. सवाल है what, uh, force is exerted by block A on the block B. Now again simple सवाल है but concept थोड़े से clear होंगे इस सवाल से। सो, ये अपना सिनेरियो है कि ये आपकी लिफ्ट है और लिफ्ट, uh, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से नीचे आ रही है। ये आपका एक ब्लॉक ए यहाँ रखा हुआ है, दूसरा ब्लॉक बी यहाँ पे रखा हुआ है और ये पूरी लिफ्ट जो है नीचे आ रही है। नाउ इस केस में अगर हम ए ब्लॉक का एफ बी डी बनाएंगे, सो इसका ए का एफ बी डी कुछ ऐसा बनेगा कि ये आपका ए ब्लॉक है, नीचे तो उसका लगेगा एम जी और इसके ऊपर एक आपका रिएक्शन फोर्स, जो ये फोर्स इन दोनों के बीच में नॉर्मल रिएक्शन है, एन लिख लेते हैं, ये नॉर्मल रिएक्शन फोर्स यहाँ पे लग रहा है और ये पूरा सिस्टम आपका ए एक्सेलरेशन से नीचे आ रहा है। नाउ इस केस में नीचे ए एक्सेलरेशन से आने के लिए एक्चुअली लिफ्ट का मैकेनिज्म जिम्मेदार है, पर यहाँ पे जिस तरह से हम अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, हम हर बॉडी को इंडिपेंडेंट मान के काम करते हैं। सो हम यहाँ पे सिर्फ ए की बात कर रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ दुनिया में ए ही है और वो ए नीचे आ रहा है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से, राइट। तो इस केस में अगर हम यहाँ पे इसकी इक्वेशन लिखेंगे, सो हम लिख सकते हैं M G minus normal force, uh, will be equal to M A, which implies हमें एन, uh, एन की वैल्यू बतानी है, so N will be equal to M, इसको इधर लाए, इसे इधर ले आए, जी माइनस ए, ये आपकी वैल्यू हो जाएगी। डायरेक्ट आप फॉर्मूला भी यूज़ कर सकते थे बट लेकिन मैंने, uh, आपके लिए काइंड ऑफ डिराइव कर दिया है। सो यहाँ जो नॉर्मल की वैल्यू हो जाएगी, so this will be equal to M, यानी कि मास इसका दिया हुआ है, uh, 0.5 multiplied by 10 minus 2, so this will be equal to, uh, 0.5 multiplied by 8, so आपका नॉर्मल रिएक्शन है that will be equal to 8 newton, so, uh, नहीं सॉरी 4 newton, so 4 newton, uh, force, that will be our final answer.